आफाक न्यू इक्बाल सिरीज, कीप लेर्निंग एट होम, बाफिमाटिक्स ग्रेड वन, चप्टर वन, होल नॉम्बर्ज, बच्चों, इस चप्टर में हम जिरो से लेकर वन हंडिड तक काउंटिंग, नंबर्स को कंपेर करने, और्डिनल नंबर्स और वन टु वन कोरिस्पोंडन्स के बारे में जानेंगे, तो चलिए, सबसे पहले हम पेज नंबर वन पर रिविजन से स्टार्ट करेंगे, बच्चों, क्या आपको पता है के नंबर्स क्या होते ह हैं, जिहां नंबर्स की मदद से हम किसी भी कॉंटिटी को काउंट कर सकते हैं, बच्चों, यहां भी आ गया पहला क्वेशन हम मिलकर सॉल्फ करेंगे, जिसमें हम 0 से लेकर 10 तक मिलकर काउंटिंग करेंगे, और मिसिंग नंबर्स लिखते जाएंगे, तो चलिए, मेरे 7, 8, 9, 10, गुद जाब, बच्चों, 0 से लेकर 10 तक काउंटिंग को याद रखते हुए, आप आगे दिये गए क्वेशन सॉल्फ कीजिए, आप यह बासा नहीं कर सकते हैं, बच्चों, इसके बाद हम पेज नंबर 5 पर 10 और 1 के बारे में जानेंगे, कि आपको पता है कि 10 10s के बढ़नल्ज में काउंट करते हैं, तो इसको काउंट करना हमारे लिए असान हो जाता है, जैसे कि आप पहले एक्जम्दल में देख सकते हैं, कि अगर हम दिये गए़ फ़्लार's को काउंट करना चाहें, तो सबसे पहले हम 10 फ़्लार्ज का एक बंच बनाएंगे, और 2 flowers को अलग count करेंगे one ten और two ones बन जाते हैं twelve इसी तरह आप दूसरी example में देख सकते हैं कि अगर हमारे पास ten pencils के दो bundles हों और eight individual pencils हों तो ये बन जाते हैं two tens and eight ones जिन को मिलाने पे हमें मिलता है twenty eight इस बात को मजीद समझने के लिए आप आखिर में दी गए मिसाल पर गोर कीजिए अगर एक cube एक one को show करता है तो इस तरह के दस cubes को मिलाने से एक ten बन जाता है तो हम यूं कह सकते हैं कि ten ones make one ten बच्चों इस बात को याद रखते हुए अब हम page number seven पर eleven से लेकर twenty तक count करना सीखेंगे आप यहाँ देख सकते हैं कि one ten और one ones को मिलाने से बन जाता है eleven और इसी तरह one ten और two ones को मिलाने से बन जाता है twelve और इसी तरह one ten और three ones को मिलाने से बन जाता है thirteen और इसी तरह अगर हम one add करते जाएं तो हमें अगले numbers मिलते जाएंगे इस बात को याद रखते हुए आप आगे दिये गए नमबर्स खुद बनाईए आप ये बासानी कर सकते हैं बच्चों इसके बाद हम पेज नमबर 17 पर बिफोर, आफ्टर, एंड बिट्वीन का कॉंसेप्ट समझेंगे आप याँ एक्जामपल में देख सकते हैं कि अगर हम दिये गए ब्लॉक्स को सीक्वेंस में रेंज करें तो हम जानेंगे कि 1, 2 से पहले आता है और 2, 3 उसे पहले आता है इसी तरह 2, 1 के बाद आता है और 3, 2 के बाद आता है और ये भी जानेंगे कि 2, 1 और 3 के बीच में आता है बच्चों इस बात को मधी समझने के लिए आप दी गई नमबर लाइन में 29 पर गौर की जिए आप देख सकते हैं कि 28, 29 से पहले आता है इसी तरह 30, 29 के बाद आता है तो इसी तरह 28 और 30 के बीच में आता है 29 बच्चों इन बातों को याद रखते हुए आप दिये गए कॉश्चन सॉल्स कीजिए आप ये बासा नहीं कर सकते हैं बच्चों अब इसके बाद हम पेज नमबर 19 पर नमबर को कमपेर करना सीखेंगे बच्चों याद रखिए जब भी हमें दो टू डिजिट टंबर को कमपेर करना हो तो सबसे पहले हम इन दोनों नमबर में मौझूद 10 प्लेस की वैलियोस को कमपेर करेंगे इन में से जिस नमबर में 10 प्लेस की वैलियो बढ़ी है वही नमबर बढ़ा होगा और अगर 10s place पर मौझूद values सेम है तो इस सूरत में हमें 1s place पर मौझूद values को compare करना होगा इन में से जिस नंबर में 1s place की value बड़ी है वही नंबर बड़ा होगा इस बात को मजीद समझने के लिए हम यहां दी गए examples को समझते हैं अब पहली example में देख सकते हैं कि 40 और 20 को compare किया जाना है जैसा कि आप देख सकते हैं कि 40 4 10s के बराबर होता है और 20 2 10s के बराबर होता है और क्योंकि 4 10s 2 10s से ज़ादा होते हैं इसलिए 40 20 से बड़ा है यानि 40 is greater than 20 इसके बाद अब अगली example में देख सकते हैं कि 25 और 28 को compare किया जाना है जैसा कि आप देख सकते हैं कि 25, 2 10s और 5 1s के बरावर होता है जबके 28, 2 10s और 8 1s के बरावर होता है और क्योंकि इन दोनों numbers में 10s place पर मौजूद values सेम है तो इस सूरत में हमें 1s place पर मौजूद values को compare करना होगा बच्चों क्योंकि 5 1s 8 1s से कम होते हैं इसी लिए हम कह सकते हैं कि 25, 28 से कम होता है यानि 25 is less than 28 और 28 is greater than 25 बच्चों इन बातों के याद रखते हुए अब दिये गए question solve कीजिए आप ये बाता नहीं कर सकते हैं बच्चों अब इस के बाद हम page number 27 पर ordinal numbers के बारे में जानेंगे क्या आपको पता है कि ordinal numbers किसी भी objective position को जाहर करते हैं इन numbers को बनाने के लिए 1 के आगे st, 2 के आगे nd, 3 के आगे rd और 4 से लेकर 10 तक आने वाले numbers में आखर में th लगाया जाता है तो चलिए अब हम 1 से लेकर 10 तक ordinal numbers मिलकर पढ़ेंगे ये numbers हैं first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, and tenth बच्चों, इस बात को याद रखते हुए अब दिया गया question solve कीजिए आप ये बहासा नहीं कर सकते हैं बच्चों, अब इसके बाद हम page number 28 पर one to one correspondence के बारे में जानेंगे one to one correspondence का मतलब होता है एक चीज को किसी एक चीज के साथ match करना जैसे कि आप example में देख सकते हैं कि अगर हम 4 flowers और 5 butterflies को compare करना चाहें तो एक butterfly बच जाएगी क्योंकि butterflies जादा हैं और flowers कम हैं इस बात को याद रखते हुए अब दिये गया question solve कीजिए आप ये बहासा नहीं कर सकते हैं अगली बार तक के लिए अल्ला हाफिज